How do you find out your swift code? आप अपने बैंक का स्विफ्ट कोड किस तरीके से प्राप्त करेंगे, किस तरीके से आपको मिलेगा swift code? How can you find out your swift code? आज का वीडियो थोड़ा सा नहीं बल्कि पूरा का पूरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, बिकॉज आज का जो वीडियो है वो आपके बैंक अकाउंट से रिलेटेड है। बैंक अकाउंट जो कि हम बिजनेस कर रहे हैं और बिजनेस के बाद हमारी जो इनकम भी आ रही है, और उस इनकम को आप अपने वॉलेट में तो रखोगे नहीं, उस इनकम को आपको अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना ही होगा। लेकिन जब आप ट्रांसफ़र की प्रोसेस करते हैं तो आपको एक कोड की जरूरत पड़ती है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप इंडिया के ही अंदर, भारत के ही अंदर आप अपना पैसा एक जगह से दूसरी जगह भेजते हैं, बैंक टू बैंक भेजते हैं, तो आपको I F S C code की जरूरत पड़ती है। बिल्कुल यह होता है लोकल ट्रांजैक्शन अपने ही देश के अंदर। लेकिन जब आप किसी बाहर देश में पैसा भेजते हैं या किसी बाहर देश से आप पैसा रिसीव करते हैं तो आपको एक कोड की जरूरत पड़ती है जिसे कहते हैं स्विफ्ट कोड। या दोस्तों आपको वहाँ पर स्विफ्ट कोड की जरूरत होती है। So how can you find out your swift code? अगर आप बैंक में जाते हैं तो बहुत सारे लोगों को इसके बारे में जानकारी नहीं होती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि किसी को जानकारी नहीं होती है, वो किसी एक दूसरे से पूछ के भी आपको बता सकते हैं। लेकिन अगर आपकी बैंक काफ़ी दूर है, अगर आपका वहाँ पे डेली आना जाना नहीं होता है, आप नहीं जाना चाहते हैं, तो वहाँ पे आप ऑनलाइन भी स्विफ्ट कोड प्राप्त कर सकते हैं। स्विफ्ट कोड को प्राप्त करने की एक आसान सी प्रोसेस है जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अपने मोबाइल, लैपटॉप, डेस्कटॉप की मदद से आप अपना ऑनलाइन स्विफ्ट कोड प्राप्त कर सकते हैं। अगर यूट्यूब की पेमेंट भी रिसीव कर रहे हैं तो आपको वहां पर भी स्विफ्ट कोड की जरूरत पड़ती है। सो आपका बैंक कोई भी हो सकता है, एच डी एफ सी हो सकता है, एस बी आई, केनरा बैंक या फिर bank of Baroda, Punjab national bank, Allahabad bank, X Y Z, कोई भी आपका बैंक हो सकता है जहां पर आपका खाता है। लेकिन स्विफ्ट कोड के मामले में मैं आपको एक बात बता दूं, जिस बैंक में आपका खाता होता है, जहां भी आप रहते हैं, हो सकता है कि आप गांव में रहते हो, हो सकता है कि आप एक छोटे से कस्बे में रहते हो, हो सकता है कि आप बहुत बड़े शहर में रहते हो, तो यहाँ पे जो छोटे-छोटे गांव या फिर छोटे कस्बों की जो शाखाएं होती है वहाँ पे स्विफ्ट कोड नहीं मिलता है। लेकिन आप उसी बैंक का किसी दूसरी शाखा का स्विफ्ट कोड भी यूज कर सकते हैं और ज़्यादातर ऐसा ही होता है। तो अपना जो स्विफ्ट कोड है वो कैसे पता करें? सबसे पहले आपको गूगल क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। देन आपको यहाँ पर गूगल पे सर्च करना है S W I F T swift code of S B I. अब एसबीआई मैंने क्यों लिखा? क्योंकि एसबीआई का मैं आपको सर्च करके बता रहा हूँ। अगर आपका बैंक केनरा है, एक्सिस बैंक है या फिर बैंक ऑफ बड़ौदा है, एक्स वाई जेड जो भी हो सकता है, आपका जो बैंक है उसका नाम यहाँ पर आपको डाल देना है। उसके बाद आपका जो नियर बाई है, एक मंडल है, एक बड़ा शहर है, आपके नियर बाई हो, जहाँ आप जिस स्टेट में रहते हो, आपको उसका नाम डाल देना है। फॉर एग्जाम्पल मैं रहता हूँ गुजरात के सूरत सिटी में, तो मैं यहाँ पर टाइप करूंगा सूरत। सर्च करते ही देखिए यहाँ पर ये आ गया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का स्विफ्ट कोड। इस तरीके से आप अपना भी स्विफ्ट कोड सर्च कर सकते हैं।
आपकी जो भी बैंक है उसका नाम आगे डाल देना है। जैसे कि अब मैं डालूंगा swift code of bank of Baroda Surat, तो यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा का स्विफ्ट कोड मिल जाएगा। उम्मीद है दोस्तों आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। और दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है और कुछ काम की जानकारी आपको मिलती है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलेंगे ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।